अब मस्जिद में साथ बैठके पढ़ सकेंगी औरतें भी नमाज सुप्रीम कोट में एक मुस्लिम दमपती ने एक याजिका दाखिल करी और अपील किया है कि मस्जिदों में औरतों को दाखिल होने पर एक ही जगह पर मर्दों के साथ नमाज पढ़ने का आदेश दिया जाए पूर्णे के एक दमपतीनी मुताबित उन्होंने एक मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए गए और उन्हें रोका गया बाद में उन्होंने सुप्रीम कोट में याचिका दी इस पर सुप्रीम कोट ने केंदर रास्टे महिला आयोग सेंटर वक्फ काउंसलिंग आफ इंडिया के मुस्लिम पर्सनल लौ अपाउट को एक नोटिस जारी किया है जस्टीज S.A. बोडे की अधिक्ष्टा वाली खंड पीट में पूने की दमपती की याचिका को सुप्रीम कोट ने कहा कि हम आपकी याचिका सबरी माला पर हमारे फैसले के विज़े से सुनवाई कर सकते हैं मौझुदा समय में धर्म औरतों के मसजिद में दाखिल होने और मर्दों के साथ नवाज पढ़ने के बारे में क्या कहता है आरतों के मस्जिद में दाखिल होने पर कुरान में कोई रोक नहीं बताई गई है सिया वोरा और खोजा मतों वाली मस्जिदों में आराम से दाखिल होती है इसलाम के सुनी मत को मानने वालों से कई लोग आरतों का मस्जिद में जाना ठीक नहीं समझते इसलिए सुन्नी मस्जिदों में औरते नहीं जाती हलांकि विदेशों में कई जगे ऐसी मस्जिद हैं जहां पर और आदमी दोनों साथ में ही नवाज पढ़ते हैं लिकिन ये बात सोचने वाली है क्या औरतें वाकई में नवाज पढ़ सकती हैं मर्दों के साथ कुरान और अर्बी भाष्य में पढ़ाई अक्सर मस्जिदों में या मस्जिदों से लगे हुए मदर्सों से होती है और इनमें लड़के लड़कियां सभी शामिल होते हैं नवाज पढ़ने और वजू करने पर कोई रोक टोक नहीं है पर मर्द और और आरतों के लिए इसकी जगह अलग अलग बनाई गई है कई मस्जिद मतों के मताबित नहीं होती ऐसे में शिया सुनी एक ही इमाम के पीछे नवाज पढ़ते हैं अगर कोई औरत मस्जिद में नमाज पढ़ना चाहे तो इमाम से कहकर पढ़ सकती है इसके लिए अलग जगे दे दी जाएगी उसको याचिक करताओं ने केरल के सप्रीम आला मंदिर में आउड़ों को जाने पे अनुमती देने वाले सुप्रीम कोट के आदिश का हवाला दिया उन्होंने ये भी कहा कि मक्का में भी ओरतें मर्दों के साथ काबा की परिक्वा करती हैं ऐसे में मज्जित में उन्हें मर्दों से अलग हिस्से क्यों रखा जाता है याचि का करदाओं से बारते सविधान के तह तये किया है कि मूल अधिकार का उलंगन बताते हैं अब ये फैस्ला सुपेम कोट और मुस्लिम लौगे अधिक्षक ही करेंगे अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूतें ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले